नमस्कार, good luck tips में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं मेघा कौशिक और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है आप।
जयकारा शेरावाली का, बोल सांचे दरबार की जय।
तो दर्शकों, आज माँ के चौथे दिन की बात करेंगे, कुष्मांडा माता की बात करेंगे कि कैसे आप उनको खुश कर सकते हैं, क्या पूजन विधि होनी चाहिए। लेकिन सबसे पहले बात शुभ संयोग की।
गुड लक टिप कार्यक्रम के सभी दर्शकों के ऊपर भगवान श्री हरि का, माँ लक्ष्मी का, माँ बगलामुखी का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहे। आप सभी का कल्याण हो। आज आपके पसंदीदा शो गुड लक टिप्स में हम बात करेंगे राशि अनुसार उन उपायों की जिन्हें आज के दिन करने से माँ लक्ष्मी होगी आपके ऊपर मेहरबान, खुलेंगे कुबेर की तिजोरी के दरवाजे आपके लिए। तो जल्दी से कागज कलम लेकर बैठ जाइए, लिखते जाइए, समझते जाइए। इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी सिर्फ और सिर्फ आपके पसंदीदा news channel First India News Rajasthan के आपके पसंदीदा शो गुड लक टिप्स में ही दी जाती है। शुरुआत करते हैं आज के शुभ संयोग के साथ। दोस्तों, आज मंगलवार का दिन है, दिनांक पाँच अप्रैल सन दो हज़ार बाईस, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की आज चतुर्थी तिथि है। आज बसंत नवरात्रा का चतुर्थ दिवस है। नवरात्रा के चौथे दिन मां कुष्मांडा देवी की पूजन अर्चन की जाती है। मां कुष्मांडा देवी की पूजन अर्चन की सरल विधि क्या है वो भी साथ में समझा देता हूं। नवरात्रा में चौथे दिवस हरे कपड़े पहनकर मां कुष्मांडा का पूजन अर्चन करना चाहिए। कलश की पूजन कर मां कुष्मांडा को प्रणाम कीजिए। देवी को पूरी श्रद्धा से फल, पुष्प, धूप, गंध, भोग अर्पण करें। पूजन के दौरान मां को हरी इलायची और सौंफ जरूर अर्पण कीजिएगा। पूजन के पश्चात मां कुष्मांडा के दिव्य रूप को मालपुए का भोग लगाकर किसी भी दुर्गा मंदिर में ब्राह्मणों को उसका प्रसाद के रूप में उसको बांट दीजिएगा। पूजा के पश्चात अपने से बड़ों को प्रणाम करके प्रसाद वितरित कीजिएगा और खुद भी प्रसाद ग्रहण कीजिएगा। मालपुए का भोग लगाना ही। माँ की कृपा स्वरूप भक्तों को ज्ञान की वृद्धि प्राप्त होगी, बुद्धि और कौशल का विकास होगा। आज का जो पूजन मंत्र रहेगा, या देवी सर्वभूतेषु माँ कुष्मांडा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु Maa Kushmanda रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु Maa Kushmanda रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
प्रत्येक सर्वसाधारण के लिए आराधना योग्य श्लोक सरल है, स्पष्ट है। माँ जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए कंठस्थ कर नवरात्रि में चतुर्थ दिवस इसका जाप करना चाहिए। निश्चित तौर पर माँ कुष्मांडा के आशीर्वाद से जीवन में हर प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है।
जी और पंडित जी, अब आपसे नवरात्रा विशेष उपाय जानना चाहेंगे।
जी बिल्कुल, आइए जानते हैं आज चतुर्थ नवरात्रा विशेष उपाय। आज बड़े माथे वाली, बड़े ललाट वाली, तेजस्वी सुहागिन विवाहित महिला को घर पर आमंत्रित कीजिएगा, उनका आदर सत्कार कीजिएगा। एक चौकी अथवा बाजोट पर उन्हें बैठाकर उनके चरणों का पूजन कीजिएगा। पूजन के पश्चात उन्हें दही हलवा युक्त दही और हलवा युक्त भोजन प्रेम से करवाइएगा। फल, सूखे मेवे, सौभाग्य का सामान भेंट कर उन विवाहित सुहागिन महिला का आशीर्वाद लीजिएगा। माँ कुष्मांडा प्रसन्न होकर आपको मनवांछित फलों की प्राप्ति का आशीर्वाद देगी।
जी पंडित जी, आपसे जानना चाहेंगे कि माँ को भोग क्या लगाना चाहिए, माँ कुष्मांडा किन भोग से, किन प्रसाद से प्रसन्न होती हैं?
जी बिल्कुल, माँ कुष्मांडा को क्या भोग लगाएं? तो आज माँ कुष्मांडा को नवरात्रि के चतुर्थ दिवस मालपुए का भोग लगाना है। मालपुए का भोग लगाने से माँ कुष्मांडा प्रसन्न होती है, सुख समृद्धि का वरदान देती है। साथ ही आज के दिन नौ वर्ष से कम की कन्याओं को, कम से कम नौ कन्याओं को रंग बिरंगे रिबन और वस्त्र भेंट करने से बड़े से बड़े फाइनेंशियल क्राइसिस से मुक्ति मिलती है, धन आगमन का रास्ता खुलता है, मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है।
जी पंडित जी, क्योंकि अब माँ कुष्मांडा की पूजा हमें करनी है और साथ ही साथ क्योंकि राशि के अनुसार भी आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे माँ को प्रसन्न करना है और सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि धन जिसकी इच्छा हर किसी को है वो धन कैसे आए, तो उसके लिए राशि अनुसार आपसे जानना चाहेंगे क्या कुछ करना है।
जी बिल्कुल, आइए जान लेते हैं उन उपायों की जिन्हें आज करने से मां लक्ष्मी मां होगी, मां ऐश्वर्य लक्ष्मी होगी आपके ऊपर मेहरबान, खुलेंगे कुबेर की तिजोरी के दरवाजे आपके लिए। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। आज माता रानी को चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा। मेष राशि वाले जितने हमारे दर्शक हैं, माता रानी को चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा, गुलाब के पुष्पों की माला अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की के लिए माँ को रसमलाई का भोग लगाइएगा।
धन धान्य में तरक्की उन्नति के लिए, नौकरी में तरक्की उन्नति के लिए रसमलाई का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र जो मैं कार्यक्रम के अंत में बताऊंगा, धन प्राप्ति मंत्र का पाठ पूर्व की तरफ मुख करके चौबीस बार रोज पढ़िएगा, चौबीस बार रोज पढ़िएगा। मां लक्ष्मी आपके ऊपर मेहरबान होगी, खोलेगी अपनी तिजोरी के दरवाजे आपके लिए। वृषभ राशि की बात करते हैं। आज माता रानी को नारंगी सिंदूर का तिलक लगाइएगा। माता रानी को नारंगी सिंदूर का तिलक अर्पण कीजिएगा। मोगरे के पुष्पों की माला अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की के लिए माँ को गुड़ का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र इक्कीस बार आपको पढ़ना है, आज से शुरू करके रोजाना। माँ लक्ष्मी आपके ऊपर मेहरबान रहेगी। मिथुन राशि की बात कर लेते हैं। आज माता रानी को दही हल्दी का तिलक लगाइएगा। माता रानी को दही हल्दी को मिश करके मिश्रित करके उसका तिलक लगाइएगा। पान के पत्तों की माला, पान के पत्तों की माला बनाकर उसे माता रानी को अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति के लिए माता रानी को मोतीचूर के लड्डू अर्पण कीजिएगा। धन प्राप्ति मंत्र का इक्कीस बार जाप ईशान दिशा की तरफ मुख करके आपको पढ़ना है। निश्चित तौर पर माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होंगी, भगवान कुबेर आपसे प्रसन्न होंगे, खोलेंगे आपके लिए तिजोरी के द्वार।
जी, और ये तो तीन राशियों की बात हुई। कर्क सिंह कन्या आपके लिए भी जानते हैं कि आज आपके लिए माँ लक्ष्मी कैसे मेहरबान होंगी, कैसे धन कृपा आप पर बरसाएंगी।
जी बिल्कुल, आइए जान लेते हैं कर्क राशि वाले जितने भी हमारे दर्शक हैं, आज माता रानी को सफेद चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा। सफेद चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा। मोगरे के पुष्पों की माला माता रानी को अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति के लिए माता रानी को सफेद तिल की बनी हुई मिठाई का भोग लगाइएगा। सफेद तिल की बनी हुई मिठाई का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र इक्यावन बार पढ़िएगा। धन प्राप्ति मंत्र इक्यावन बार पढ़िएगा। निश्चित तौर पे दरिद्रता दूर होगी, कंगाली दूर होगी, गरीबी दूर होगी। माँ लक्ष्मी आपके जीवन के अंदर अपना आशीर्वाद आपको प्रदान करेगी। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज माता रानी को केसर का तिलक अर्पण कीजिएगा। केसर का तिलक लगाइएगा माता रानी को। हजारे के पुष्पों की माला माता रानी को पहनाइएगा। हजारे के पुष्पों की माला। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति के लिए माँ को पंचमेवे की बनी हुई मिठाई, माता रानी को पंचमेवे की बनी हुई मिठाई का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र का सत्ताईस बार पाठ कीजिएगा। मंत्र कार्यक्रम के अंत में बताऊंगा। सत्ताईस बार पाठ कीजिएगा। निश्चित तौर पर किस्मत के बंद दरवाजे भी खुल जाएंगे, माँ लक्ष्मी बरसने लगेगी आपके ऊपर। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज आप माता रानी को हल्दी का तिलक लगाइएगा। हल्दी का तिलक लगाइएगा आज माता रानी को। कमल का पुष्प अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की के लिए माता रानी को पिश्ते की बनी हुई मिठाई का भोग लगाइएगा। पिश्ते की बनी हुई मिठाई का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र जो मैं आपको बताऊंगा उसका जाप उत्तर दिशा की तरफ मुख करके चौवन बार आपको पढ़ना है। चौवन टाइम आपको पढ़ना है। निश्चित तौर पे धन से संबंधित जो आपकी समस्या है, फाइनेंशियल क्राइसिस से संबंधित आपकी जो समस्या है, इतना जो उतार चढ़ाव, मन की इच्छाएं जो दाब के बैठे रहते हैं, इच्छा तो बहुत है लेकिन धन नहीं, नहीं है, तो आज माता रानी को इस प्रकार प्रसन्न कीजिएगा, उसकी कृपा बरसेगी तो हर इच्छा पूरी होगी, दरिद्रता दूर होगी, गरीबी दूर होगी।
जी और पंडित जी, तुला, वृश्चिक, धनु, इनके बारे में भी जानना चाहेंगे। तुला, वृश्चिक, धनु के लिए क्या कुछ खास है और कैसे वो माँ को प्रसन्न करें?
जी बिल्कुल, आज महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको दे रहा हूं, माता रानी को प्रसन्न कैसे किया जाए। नवरात्रा के दिवस चल रहे हैं। तुला राशि की बात करते हैं। तुला राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज आप माता रानी को सफेद चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा। सफेद चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा। मोगरा के पुष्पों की माला भी माता रानी को पहनाइएगा। अपने धन धान्य में वृद्धि के लिए, अपने नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति के लिए माता रानी को गुड़ से बनी खीर का, किससे? गुड़ से बनी खीर का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र का पाठ अट्ठाईस बार आपको करना है, अट्ठाईस बार आपको करना है। निश्चित तौर पे माता रानी आपसे प्रसन्न होंगी, आपकी फाइनेंशियल क्राइसिस को खत्म करेंगी, दरिद्रता गरीबी को दूर करेंगी, कंगाली को दूर करेंगी, आपका पॉकेट हमेशा रुपयों से भरा रहेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज आप माता रानी को लाल गुलाब के पुष्पों की माला और लाल सिंदूर ये अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति के लिए माता रानी को मखाने का भोग लगाइएगा, या तो मखानों की खीर का या मखानों का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र इकतालीस बार रोज पढ़ने से लाभ होगा, फाइनेंशियल क्राइसिस से मुक्ति मिलेगी, पैसों का आवागमन बढ़ेगा, अलग अलग सोर्सेज से आपकी इनकम बढ़ती हुई दिखाई देगी। बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज माता रानी को पीले चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा। पीला चंदन घोलकर उसका तिलक माता रानी को लगाइएगा। हजारे के पुष्पों की माला अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति के लिए आज माता रानी को ड्राई फ्रूट से बनी बर्फी का भोग लगाइएगा।
ड्राई फ्रूट से बनी बर्फी का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र को उत्तर दिशा की तरफ मुख करके पच्चीस बार पढ़िएगा। जितनी भी धन की दरिद्रता है, मन की दरिद्रता है, तन की दरिद्रता है, उससे आपको परमानेंट मुक्ति मिलेगी।
और दर्शकों, आज हम आपको बता रहे हैं कि नवरात्रा में माँ की पूजा आपको कैसे करनी है और चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा होती है। साथ ही साथ राशि के अनुसार क्या उपाय आपको करने हैं जिससे आप पर धन वर्षा हो। बात मकर, कुंभ, मीन आपके लिए कर लेते हैं।
बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, नवरात्रा के पावन दिन चल रहे हैं, माता रानी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो लाल चंदन का तिलक लगाइएगा। माता रानी को लाल चंदन का तिलक अर्पण कीजिएगा। गुलाब के पुष्पों की माला अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति के लिए माँ को माखन मिश्री का भोग लगाइएगा। माखन मिश्री का भोग लगाइएगा। धन प्राप्ति मंत्र तैंतीस बार आज से ही रोजाना पढ़ना आरंभ कर दीजिएगा। जितने भी आपके फाइनेंशियल मैटर्स जो आपको परेशानी में डालते हैं, कर्ज अगर आपके ऊपर है, आमदनी से ज़्यादा कहीं खर्चा अगर है, तो आज इस प्रकार माता रानी को प्रसन्न कीजिएगा। आमदनी बढ़ेगी, कर्ज खत्म होगा, खर्चा कम होगा। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज माता रानी को लाल सिंदूर का तिलक अर्पण कीजिएगा। नील कमल का पुष्प, नील कमल का पुष्प माता रानी को अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि होगी, नौकरी व्यवसाय में तरक्की होगी। माँ को गुलाब जामुन का भोग आज लगाइएगा। मिठाई में जो गुलाब जामुन आता है, आज आपको माता रानी को गुलाब जामुन का भोग लगाना है। उत्तर दिशा की तरफ मुख करके बत्तीस बार आज से ही रोज धन प्राप्ति मंत्र पढ़ना है। निश्चित तौर पर आपकी जो तिजोरी खाली पड़ी है, आपका जो बैंक का जो लॉकर है जो खाली पड़ा है, आप देखिए विद इन अ ईयर आपकी तिजोरी भरी रहेगी और आपका लॉकर भी है सोने चांदी के जेवरातों से, चांदी सोने के गिलासों से और बहुत सारे नोटों की गड्डियों से भरा मिलेगा। यदि आप आज नवरात्रा के दिवस माँ को इस प्रकार गुलाब जामुन का भोग लगा के प्रसन्न करते हैं तो। अंतिम जो राशि मीन राशि, मीन राशि वाले जितने हमारे दर्शक हैं, आज माता रानी को केसर का तिलक अर्पण कीजिएगा। माता रानी को केसर का तिलक अर्पण कीजिएगा। पीले गुलाब के पुष्पों की माला अर्पण कीजिएगा। पीले गुलाब के पुष्पों की माला अर्पण कीजिएगा। धन धान्य में वृद्धि के लिए, नौकरी व्यवसाय में तरक्की के लिए, उन्नति के लिए माता रानी को केसर की बर्फी का, पीली बर्फी आती केसर की बर्फी, उसका भोग आज लगाइएगा।
साथ ही धन प्राप्ति मंत्र सत्ताईस बार आज से ही रोज पढ़ना शुरू कर दीजिएगा। आपकी जितनी भी फाइनेंशियल क्राइसिस जो पिछले कुछ समय से चली आ रही हैं, सपने जो अधूरे हैं, वो सारे सपने आपके पूर्ण होंगे और आपकी सभी रुकावटें, अड़चने स्वतः ही दूर होंगी। आपके पॉकेट में, आपकी तिजोरी में, आपके गले में, आपके कैश काउंटर में रुपयों की बरसात होती रहेगी।
जी, और पंडित जी, जिस धन प्राप्ति मंत्र की हम बात कर रहे हैं, लगातार राशियों के लिए बता रहे हैं, वो धन प्राप्ति मंत्र क्या है वो आपसे जानना चाहेंगे।
जी बिल्कुल, मैं आपको धीरे धीरे समझाता हूँ, मंत्र को लिख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। अपने जीवन का आज के समय में धन किसको नहीं चाहिए, धन तो सबकी आवश्यकता है। खर्चे तो बढ़ रहे हैं इस कलयुग में और धन की आवक कम होती जा रही है, तो हर कोई परेशान है। इस शहर में हर कोई शख्स परेशान सा क्यों है? क्यों है? लक्ष्मी नहीं है इसलिए परेशान है। तो लक्ष्मी को कैसे प्रसन्न करें? नवरात्रा के पावन दिवस चल रहे हैं, इस मंत्र को अपने जीवन का हिस्सा बना लीजिए। मैं धीरे धीरे बोलता हूँ, तीन बार बोलता हूँ, आप नोट करते जाइएगा। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र को आप अपने जीवन का हिस्सा बना लीजिए, फाइनेंशियल क्राइसिस से मुक्ति मिलेगी। माँ लक्ष्मी, भगवान कुबेर आपके घर की तिजोरी में, व्यापार की तिजोरी में, आपके पर्स में परमानेंटली निवास करेंगे।
जी पंडित जी, ये तो आपने मंत्र बताया, लेकिन बहुत सारे ऐसे उपाय होते हैं जो माँ लक्ष्मी को पाने के लिए हर कोई करना चाहता है, लक्ष्मी माँ को आकर्षित करने के लिए हर कोई करना चाहता है, तो ऐसे ही वो मंत्र आपसे हम जानना चाहेंगे और आ, साथ ही साथ उपाय भी आपसे जानना चाहेंगे।
नवरात्रा का दिन माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती, माँ काली, त्रिदेवियों के पूजन का समय रहता है। इस कलयुग में कहा गया है, कई बार हम कहते हैं कि इतना कमा के क्या करोगे, धन होगा तो रोटी खाने को मिलेगी, धन होगा तो बच्चों को उच्च शिक्षा दे पाएंगे, धन होगा तो उनका विवाह कर पाएंगे। हर जगह धन की आवश्यकता होती है। नवार्ण मंत्र के बारे में मैंने आपको बताया, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र में दुर्गा सप्तशती का सार छुपा है। दूसरा, अपने जीवन में एक काम आप इस नवरात्रा से शुरू कर दीजिए। क्या? प्रतिदिन आपको ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ आठ बार तुलसी के पौधे की परिक्रमा करनी है। तुलसी का पौधा अपने घर में रखिए, इस तरीके से रखिए कि उसकी परिक्रमा हो सके। प्रतिदिन शुद्ध देशी घी का दीपक जलाइए। ओम श्रीम श्रीयै नमः, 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 ओम श्रीम श्रीयै नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए तुलसी माता की ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ आठ परिक्रमा करते जाइए। अगर उसके साथ में भगवान विष्णु का भी नाम लेना चाहें, अगर ले तो अति उत्तम है। तब मंत्र क्या रहेगा? ओम शिम शिये नमः, ओम विष्णवे नमः, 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 ओम शिम शिये नमः, ओम विष्णवे नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए यदि तुलसी जी की परिक्रमा करते हैं तो निश्चित तौर पर भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता। हमारे वो दर्शक, वो इस जिनका विवाह नहीं हो रहा है, जो सुयोग्य जीवन साथी की तलाश कर रहे हैं, विवाह की बात चलती है लेकिन बनती नहीं है, तो आज से ही तुलसी माता की परिक्रमा करना शुरू कर दीजिए। विवाह तो हो गई, सुंदर जीव सुयोग्य जीवन साथी तो प्राप्त होगा ही, साथ साथ में माँ लक्ष्मी का परमानेंट आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। दरिद्रता, गरीबी भी स्वतः ही दूर होगी। बड़ा सरल सा उपाय है, तुलसी जी के पौधे की परिक्रमा करनी है। मेरे कहने से आप एक महीने आप इस कार्य को करिए, आपको उसका लाभ मिलते हुए दिखेगा, उसका फल आपको दिखते हुए मिलेगा। ओम विष्णवे नमः, ओम शिम शिये नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम शिम शिये नमः, इस मंत्र का जाप आपको करना है। दूसरी महत्वपूर्ण चीज, नवरात्रा में तो करना ही करना है, नवरात्रा के बाद भी इस उपाय को आपको करना है। शुक्रवार के दिन देवी मंदिर में जाना है। शुक्रवार के दिन देवी मंदिर में जाना है। अगर कमल का पुष्प उपलब्ध हो तो कमल का पुष्प अर्पण करना है। अगर कमल का पुष्प अर्पण हो उपलब्ध हो तो वो अर्पण करना है। साथ में आपको सुहाग की सामग्री और प्रसाद लेके आपको वहां जाना है। तीसरा एक महत्वपूर्ण चीज, आज के समय में बहुत सारी समस्याएं ऐसी हो गई हैं, हस्बैंड वाइफ के रिलेशंस में बहुत फ्लक्चुएशंस आने लग गए हैं। बड़ी तकलीफ होती है जब विवाह के दो तीन महीने पश्चात ही जो है वर वधू के अंदर जो सामंजस्य की कमी हो जाती है और रिश्ते टूटने के कगार पे आते हैं। तो एक बड़ा ही सरल चमत्कारिक उपाय मैं आपको बता रहा हूं, आपके रिलेशंस को मजबूत करने के लिए, हेल्दी रिलेशनशिप के लिए क्या करना है। नवरात्रा चल रही है, आज चतुर्थ नवरात्रा है। एक चांदी की पायजेब खरीदिएगा, जैसी आप पहन सके, महिला दर्शकों के लिए विशेष तौर पे चांदी की पायजेब खरीदिएगा। चांदी की पायजेब और साथ में बिछिया, बिछिया और साथ में मांग में भरने वाला सिंदूर, और चौथी चीज जो है इत्र की शीशी, इत्र की शीशी, इत्र बढ़िया इत्र की शीशी। ये चारों चीजें लेके सिंदूर, पायजब, बिछिया और इत्र, चारों चीजें लेके पास में कोई देवी मंदिर हो जहाँ दुर्गा सप्तशती का पाठ हो रहा हो, जहाँ स्थापना हुई हुई हो, वहाँ चारों चीजें ले जाके माता जी को अर्पण कीजिए। वहाँ जो भी पुजारी बैठे हो, पंडित जी बैठे हो, उनको ये बोल के कि एक दिन आप इन सारी सामग्री को माता के चरणों में रख दीजिए और कल मुझे वापस प्रदान कर दीजिएगा। अगले दिन आप वापस मंदिर जाइए, चूँकि आपने वापस चढ़ावा सामान जो है चढ़ावा वापस लिया है तो उसकी कुछ दक्षिणा पंडित जी को दे के माता जी के चरणों में रख के वो सामान वापस ले लीजिएगा। वो पायजेब आपको पहननी है, बिछिया आपको पहननी है, सिंदूर आपको प्रतिदिन लगाना है, और वो जो इत्र है, वो जो इत्र है वो अपनी नाभि पे लगाना है। दोनों पति पत्नी आप नाभि पे लगाएं थोड़ा सा रात को सोने से पहले। निश्चित तौर पर पति पत्नी दोनों एक दूसरे का कहना मानने लगेंगे। ये जो बेडरूम में जाते ही तू तू मैं मैं जो लठ बजते हैं वो बंद हो जाएंगे, अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाएगी, प्रेम डेवलप होने लग जाएगा, एक दूसरे के बगैर रह भी नहीं पाएंगे, कड़वाहट जो है वो खत्म हो जाएगी। बड़ा सरल सा उपाय है, आप करके देखिएगा। ये नवरात्राओं का विशेष तौर से ये उपाय आप करिएगा, निश्चित तौर पे आपको लाभ प्राप्त होगा।
जी, तो पंडित जी ये तो आपने बताया कि कैसे चाहे पति पत्नी के लड़ाई झगड़े हों, चाहे फिर धन की समस्या हो, वो सभी समस्याएं जो हैं वो सुलझ जाएंगी। लेकिन क्या अगर घर की तरफ से देखें तो घर में हमें इस, इस तरह से क्या चीज़ें रखनी चाहिए जिससे माता लक्ष्मी जो हैं हमसे वो प्रसन्न रहें, नाराज़ ना हो?
जी बिल्कुल, ये भी आपने एक बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। अक्सर आपने देखा होगा नवरात्रि का जब दिन होता है या दीपावली का भी समय होता है तो बाज़ार में माता रानी के पग बने हुए मिलते हैं जो हम घर के जो चौखट होती है वहाँ पे लगाते हैं। तो जब हम वो माता रानी के पग चिन्हों को जब हम घर की चौखट पे चिपकाएं तो ध्यान रखिए कि गलती से भी वो जो पग के जो चिन्ह है वो घर से बाहर जाते हुए नहीं लग जाए। चिन्ह ऐसे लगना लगाने चाहिए जैसे माता रानी अंदर अंटर कर रही, यानी एड़ी पीछे की तरफ और अंगूठे घर में घुसते हुए तरफ। इस तरह का जो पग का चिन्ह है वो नवरात्रि में लगाना है, जो माता रानी को घर के अंदर आमंत्रित कर रही है, बाहर भेजते हुए नहीं। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा पग चिन्हों का। दूसरी चीज ये है, नवरात्रा के नौ दिवस तक आप नियम मान लीजिए कि एक तो आपको सुबह के समय घर में पूरे घर में घंटी बजानी है और संध्या समय में पूरे घर में डमरू बजाना है। घर में जितना भी कलह कलेश होता है वो खत्म हो जाएगा। बीमारी अगर घर में विराजमान है तो वो भाग जाएगी। दरिद्रता गरीबी अगर घर के अंदर है तो वो दूर हो जाएगी। तीसरी महत्वपूर्ण चीज जो आपको करनी है, नवरात्रा के नौ दिवस तक नवरात्रा के नौ दिवस तक आपको किसी भी तरह का तामसिक भोजन नहीं करना है। प्याज लहसुन इत्यादि का सेवन आपको नहीं करना है। शुद्ध सात्विक दाल रोटी का भोजन आप ग्रहण कीजिए और माता रानी का भजन कीजिए। निश्चित तौर पे आपके ऊपर माता रानी का आशीर्वाद बना रहेगा। चौथी और विशेष रूप से माँ अन्नपूर्णा। हम माता के अलग अलग रूपों को पूजते हैं। एक माता का रूप होता है माँ अन्नपूर्णा। अन्नपूर्णा मतलब कौन है? जिस माता के आशीर्वाद से हमें भोजन ग्रहण करने को मिलता है वो माता अन्नपूर्णा है। नवरात्रि के नौ दिवस आप भी ध्यान रखिएगा और अपने बच्चों को भी ध्यान रखिएगा। कोई भी जो भोजन की थाली जब आपके सामने आवे तो उस भोजन की थाली को भगवान माँ अन्नपूर्णा का ध्यान करते हुए उनको धन्यवाद दें कि आज आपके आशीर्वाद से हमें भोजन करने को मिल रहा है। भोजन की थाली में एक कौवा या कुछ भी झूठा नहीं डालना है, इस बात का नौ दिवस तक ध्यान रखिए। और ये आदत बन जाएगी तो आगे तक भी आपको नवरात्रा के आगे तक में भी जीवन में कभी भी थाली में कुछ भी झूठा नहीं छोड़ना है। जो थाली में झूठा छोड़ता हो उसके घर से माँ अन्नपूर्णा रूठ जाती है और उस घर के अंदर अन्न की हमेशा कमी होने लग जाती है। तो छोटी सरल बातें जिनका आप ध्यान रखें।
जी तो पंडित जी, इतनी सारी आपने जानकारी दी, बहुत बहुत शुक्रिया।
जयकारा शेरावाली का, बोल साचे दरबार की जय।
तो फिलहाल के लिए शो में इतना ही। देखते रहिए first india news. नमस्कार।